हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे प्रेजेंट इंडेफिनिट का निगेटिव सेंटेंस। अफर्मेटिव हम देख चुके हैं, तो आज हम निगेटिव सेंटेंस देखते हैं। जैसे निगेटिव सेंटेंस देखिए, इसका रूल है प्रेजेंट इंडेफिनिट में निगेटिव सेंटेंस का, ही, शी, इट तथा सिंगुलर नंबर सब्जेक्ट के साथ डज नॉट लगाते हैं। ओके, दूसरा रूल है यू, वी, दे तथा बहुवचन कर्ता के साथ, बहुवचन कर्ता के साथ डू नॉट लगाते हैं या जोड़ते हैं और वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लिखते हैं। तीसरा रूल है अगर कभी नहीं, अगर वाक्य में कभी नहीं, कभी नहीं शब्द आए तो, अगर वाक्य में कभी नहीं शब्द आए तो वर्ब में यस या ई एस लगाते हैं, यस या ई एस लगाते हैं और डू या डज नॉट की जगह नेवर लिखते हैं। डू या डज नॉट की जगह नेवर लिखते हैं। यही रूल है। ही, शी, इट तथा सिंगुलर नंबर या सब्जेक्ट के साथ डज नॉट लगाते हैं। यू, वी, दे तथा बहुवचन कर्ता के साथ डू नॉट लगाते हैं और वर्ब का प्रथम फॉर्म यानी फर्स्ट रूप लिखते हैं। और वाक्य में अगर कभी नहीं शब्द आ जाए तो वहाँ पर हम क्या लगाते हैं, नेवर लगाते हैं और वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में यस या ई एस जोड़ देते हैं। कब जोड़ेंगे? जब आपका सब्जेक्ट सिंगुलर रहेगा। अब देखिए ये रूल है, इसको आप ध्यान में रखिए। बनाने का फार्मूला जो है उससे हम लगाते हैं, उसके बाद एग्जाम्पल देखते हैं।
पहले हम क्या लिखेंगे? सब्जेक्ट प्लस डू या does plus not. Subject plus do या does plus not plus verb first form plus object plus complement या अदर। ध्यान रहे, यही आपका क्या है, फार्मूला है बनाने का। एग्जाम्पल देखिए, वह भोजन नहीं पकाती है। वह भोजन नहीं पकाती है, तो पहले हम सब्जेक्ट लिखेंगे। सब्जेक्ट वह है तो क्या हो जाएगा? सी। सी के साथ डू या डज में से कोई एक, तो क्या लगेगा? डज, क्योंकि सी क्या है? सिंगुलर है, यानी सी सब्जेक्ट फिर डज। सी डज नहीं है तो नॉट. सी डज नॉट काम क्या कर रही है? वर्ब यानी क्रिया क्या? पकाना। पकाने का अंग्रेजी कुक, ठीक है। फर्स्ट फॉर्म क्या है ये भी ध्यान रखिए। कुक है, एक कुकड है, कुकड है, कुकिंग है। ये समझिए, ये वर्ब का ये पहला रूप है, ये दूसरा रूप है, ये तीसरा है, ये चौथा है, ठीक है, ध्यान रहे। यहाँ तक कि तीसरा ही मेन होता है, चौथा छोड़िए। तो first form, second form, third form आपको याद रहना चाहिए। कुक, कुक्ड, कुक्ड, ठीक है। ऐसे हर एक वर्ब का फर्स्ट, सेकंड और थर्ड फॉर्म होते हैं। सी डज नॉट कुक, वह नहीं पकाती है, क्या चीज़? भोजन यानी फूड, वह भोजन नहीं पकाती है। तुम किताब नहीं पढ़ते हो, तुम किताब नहीं पढ़ते हो, तो पहले सब्जेक्ट, सब्जेक्ट क्या हो जाएगा? यू। यू के साथ क्या लगेगा? डू. यू डू, फिर नहीं है तो not. You do not. Verb काम क्या कर रहा है? पढ़ने का। पढ़ने की अंग्रेजी क्या होती है? Read. You do not read, क्या चीज़? Book. You do not read the book. अगला एग्जाम्पल देखिए, रवि जंगल में, रवि जंगल में नहीं टहलता है। रवि जंगल में नहीं टहलता है, तो पहले सब्जेक्ट, सब्जेक्ट कौन है? रवि, तो रवि हो जाएगा। फिर रवि एक वचन तो क्या लगेगा? डज। रवि डज नॉट, काम क्या कर रहा है? टहलना। टहलना की अंग्रेजी क्या होती है? Walk. Ravi does not walk, कहाँ? जंगल में, इन जंगल या फॉरेस्ट।
ओके, यही है आपका डू या डज का यूज यानी निगेटिव सेंटेंस। आगे देखिए, हम नदी में कभी नहीं तैरते हैं। हम नदी में कभी नहीं तैरते हैं। तो सब्जेक्ट क्या है? हम। हम की अंग्रेजी वी। वी देखिए यहाँ डू या डज नॉट नहीं लगेगा क्योंकि कभी नहीं आया है तो लगेगा नेवर। वी नेवर, हम कभी नहीं। काम क्या कर रहे हैं? तैरने का, तो हो जाएगा स्विम। हम कभी नहीं तैरते हैं कहाँ? नदी में, इन रिवर। हम नदी में कभी नहीं तैरते हैं। यहाँ पे स्विम में यस या ई एस जोड़ेंगे कि नहीं, ये सोचिए सब्जेक्ट के ऊपर है, निर्भर है कि सब्जेक्ट क्या है आपका, वी है। वी के साथ एस या ई एस नहीं लगता है तो यहाँ पर एस या ई एस नहीं जोड़ेंगे। दूसरा देखिए, जैसे दिनेश, दिनेश अपने पिता के साथ बाजार कभी नहीं जाता है, कभी नहीं जाता है। देखिए यहाँ पर ते हैं, यहाँ पर ता है, यानी प्रेजेंट इंडिफिनिट की पहचान बताए हैं कि वाक्य के लास्ट में ता है, ती है, ते हैं जैसे शब्द आएंगे। तो यहाँ पे सब्जेक्ट कौन है? दिनेश। दिनेश, दिनेश यहाँ है, यहाँ पे कभी नहीं आया है तो कभी नहीं, कभी नहीं जाता है, तो यहाँ पर कभी नहीं है तो इसकी अंग्रेजी क्या लिखेंगे? नेवर। दिनेश नेवर, दिनेश कभी नहीं। काम क्या करता है? जाने का, गो। गो में यस या यस जोड़ेंगे क्योंकि दिनेश क्या है? सिंगुलर है, तो हो जाएगा यहाँ पर गोज। दिनेश नेवर गोज, कहाँ नहीं जाता है? बाजार। Goes to market, goes to market किसके साथ? अपने पिता के साथ। विथ यानी साथ, हिज यानी अपने, फादर यानी पिता। इसी तरह आपका निगेटिव सेंटेंस है। इसके आगे आप देखेंगे इंट्रोगेटिव सेंटेंस। इंट्रोगेटिव में क्या होता है? वही रूल है कि जब आपका क्या हो, क्वेश्चन वर्ड पहले आए तो हेल्पिंग वर्ब को लगाएंगे, ना कि क्वेश्चन वर्ड की अंग्रेजी लिखेंगे। देखिए interrogative sentence, interrogative sentence, sentences, इसका रूल है, पहला रूल, पूरा रूल मत लिखिए, पहला इतना ही समझिए बनाने की क्रिया क्या है। जब क्वेश्चन वर्ड वाक्य के प्रारंभ में आए, वाक्य के प्रारंभ, प्रारंभ में आए तो, अगर क्वेश्चन वर्ड वाक्य के प्रारंभ में आए तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे? हेल्पिंग वर्ब यानी डू या डज लिखेंगे। क्या लिखेंगे? डू या डज प्लस क्या लिखेंगे? सब्जेक्ट प्लस अगर वाक्य में साथ में नहीं आ गया तो सब्जेक्ट के बाद नॉट प्लस क्या लिखेंगे? वी फर्स्ट, वी, एक मिनट भाई थोड़ा साफ कर दें, वी फर्स्ट फॉर्म, वर्ब का first form plus object plus other plus question mark. दूसरा रूल है जब प्रश्नवाचक यानी क्वेश्चन वर्ड वाक्य के बीच में आए, बीच में आए तो आए तो उसकी अंग्रेजी सबसे पहले, फिर डू या डज, फिर क्या लिखेंगे सब्जेक्ट, अगर वाक्य में नहीं है तो नॉट प्लस क्या लिखेंगे वर्ब का फर्स्ट फॉर्म प्लस क्या लिखेंगे ऑब्जेक्ट प्लस अदर, लास्ट में क्वेश्चन मार्क। एग्जाम्पल देखिए, यही है कि जब किसी वाक्य में क्वेश्चन वर्ड पहले आएगा तो उसकी अंग्रेजी ना लिख करके उस टेंस की हेल्पिंग वर्ब यानी सहायक क्रिया लिखते हैं, तो यह है present Indefinite tense. इसकी हेल्पिंग वर्ब क्या है, डू या डज, तो उसकी अंग्रेजी हम सबसे पहले लिखेंगे, फिर सब्जेक्ट लिखेंगे, अगर वाक्य में नहीं रहेगा तो नॉट, और वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, फिर ऑब्जेक्ट, और कुछ भी अगर आपके वाक्य में बचता है तो उसको लास्ट में लिख करके हम क्या लिख देंगे, क्वेश्चन मार्क। अगर जब क्वेश्चन वर्ड वाक्य के बीच में आ जाए, वाक्य के बीच में आए तो उसकी अंग्रेजी हम सबसे पहले लिखते हैं, फिर हम डू या डज लगाएंगे, फिर सब्जेक्ट, फिर नॉट, और फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, फिर ऑब्जेक्ट और लास्ट में अदर। जैसे क्या वे गाते हैं, क्या वे गाते हैं, लास्ट में ते है, present Indefinite tense पहचान। क्या शब्द पहले आया तो हम डू या डज में से कोई एक लगाएंगे, तो आपका डू लगेगा, क्योंकि वे क्या है आपका प्लूरल में आता है, तो हो जाएगा डू. डू के बाद सब्जेक्ट हो गया, फिर क्या लगे, सॉरी डू हो गया तो फिर सब्जेक्ट। सब्जेक्ट क्या है, वे, वे की अंग्रेजी दे, नहीं नहीं आया वाक्य में तो नॉट तो लिखेंगे ही नहीं, फिर वर्ब लिखेंगे। वर्ब काम क्या कर रहे हैं, गाना, गाने की अंग्रेजी क्या होती है, सिंग। Do they sing, क्या वे गाते हैं, हो गया। लास्ट में आपका ऑब्जेक्ट है ही नहीं, कुछ है नहीं, ना अदर है, तो लास्ट में क्वेश्चन मार्क। अगला देखिए, क्या मैं, क्या मैं अंग्रेजी पढ़ाता हूँ, क्या मैं अंग्रेजी पढ़ाता हूँ, तो क्या शब्द पहले है तो क्या लिखेंगे, डू या डज से कोई एक, तो मैं के साथ क्या लगेगा, डू, तो हो जाएगा डू। आपको रूल लिखाए हैं, अभी लिखाए हैं कि ही सी इट तथा सिंगुलर के साथ does, I you we they तथा प्लूरल के साथ डू लगाते हैं, ध्यान रहे। डू पहले आ गया, फिर हम क्या लिखेंगे, सब्जेक्ट, फिर लिखेंगे सब्जेक्ट, अगर वाक्य में नहीं रहता तो नॉट लगाते, नहीं तो है नहीं तो डू आई, फिर देखिए क्रिया यानी वर्ब क्या है, पढ़ाना, पढ़ाने की अंग्रेजी टीच, डू आई टीच क्या चीज़, इंग्लिश। ओके, ये है छोटा छोटा एग्जाम्पल, देखते रहिए आगे। अगला देखिए, कवि अपने कब, कवि अपने घर पर क्या लिखता है? रवि अपने घर पर क्या लिखता है? यहाँ पर क्वेश्चन वर्ड यानी क्या कहाँ है बीच में, तो इसकी अंग्रेजी सबसे पहले लिखिए। क्या की अंग्रेजी? व्हाट, ठीक। फिर डू या डज, क्वेश्चन वर्ड फिर डू या डज, तो क्या लगेगा? डज। व्हाट डज, क्योंकि ये कवि क्या है? सिंगुलर है। व्हाट डज पोएट, फिर सब्जेक्ट लिखना है। फिर नहीं आया है तो देखिए यहाँ पर नहीं है तो नहीं है, तो नॉट को हटाओ। फिर वर्ब देखो काम क्या कर रहा है लिखने का, हो जाएगा राइट। राइट क्या चीज़ लिखता है, ये तो है नहीं। क्या कवि अपने घर पर क्या लिखता है, तो हो जाएगा, हो गया इसका व्हाट डज पोएट राइट। कवि क्या लिखता है अपने घर पर, तो हो जाएगा at his home, at his home. ये तो आपका एट प्रीपोजिशन है, ध्यान रहे। अगला देखिए, वे वे खेत में, वे खेत में बीज क्यों नहीं बोते हैं? वे खेत में बीज क्यों नहीं बोते हैं? यहाँ पर क्वेश्चन वर्ड कहाँ है? बीच में, तो इसकी अंग्रेजी सबसे पहले, क्योंकि अंग्रेजी वाई। उसके बाद क्या लगेगा? डू या डज में से कोई एक, तो डू लगेगा क्योंकि सब्जेक्ट क्या है? वे, तो डू के बाद दे, डू के बाद दे। नहीं आया है तो सब्जेक्ट के बाद not. Why do they not, काम क्या कर रहे हैं? बोने का, बोने की अंग्रेजी sow. Why do they not sow, क्या चीज़? बीज, हो जाएगा सीड। कहाँ? खेत में, in field. Why do they not sow seed in field, वे खेत में बीज क्यों नहीं बोते हैं। तो यही आपका क्या है, इंट्रोगेटिव और निगेटिव यानी।